हाय गाइस, इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा एक क्वेश्चन प्रिंट केपीसी। तो आप गेट सबसीक्वेंस कर चुके हैं, गेट केपीसी कर चुके हैं और अभी भी आपको प्रिंट सबसीक्वेंस सिखाया था। ये तीन सवाल आप कर चुके हैं, गेट सबसीक्वेंस, फिर मैंने आपको गेट केपीसी कराया था, की पैड कोड्स, फिर अभी अभी प्रिंट सबसीक्वेंस कराया था। तो ये सवाल इससे डिफरेंट कैसे था? ये एरे लिस्ट बनाकर सारे रिटर्न करता था और ये एक एक रिजल्ट बनाकर उसको प्रिंट करता था। गेट केपीसी में भी आप एरे लिस्ट में सारे वर्ड्स रिटर्न करते थे। अभी आपको प्रिंट केपीसी में एक एक वर्ड प्रोड्यूस करके प्रिंट करना है ताकि सारे के सारे स्टोर ना करने पड़े। मतलब सिग्नेचर जो आपका रहेगा, केपीसी वाली पुरानी प्रॉब्लम है, सिग्नेचर रहेगा वो क्वेश्चन आंसर अप्रोच वाला। क्वेश्चन आपको मिला है, पार्शली पार्शली आपको एक एक करके क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा और आंसर में स्टोर करना होगा। ठीक है, तो जिसको सवाल नहीं याद नहीं याद मैं सवाल याद करा देता हूँ। सिग्नेचर मैंने अभी भी आपके लिए एस्टेब्लिश कर दिया है, सिग्नेचर आप वो यूज़ करेंगे, यह वाला। आधा क्वेश्चन है आपके पास, आधा आंसर है और आप उसको बनाते जाएंगे। तो देखिए ऐसा था ये सवाल, जिसे आपको सिक्स, सेवन और एट दे दिया। ये नोकिया के कीपैड है, छः नंबर के ऊपर ये चार कैरेक्टर थे, सात के ऊपर ये, आठ के ऊपर ये तीन। मान लीजिए ऐसे आपको पूरा दे रखा है कि किस की के ऊपर कौन कौन से अल्फ़ाबेट्स हैं। मान लीजिए बंदे ने सिक्स सेवेंटी एट दबाया, ये आपको इनपुट में मिलेगा, तो आपको वो सारे वर्ड प्रिंट करने हैं जो प्रोड्यूस हो सकते हैं। तो सिक्स से जैसे प्रोड्यूस हो सकता है P Q R S, seven से टी और you produce हो सकता है, एट से वी डब्ल्यू एक्स प्रोड्यूस हो सकता है। तो टोटल चौबीस वर्ड प्रोड्यूस हो सकते हैं, four into two into three. तो जैसे उनमें से वर्ड कैसे कैसे होंगे, पी टी वी एक वर्ड है, पी टी डब्ल्यू अगला है, पी टी एक्स अगला है, P U V, P U W, P U X, Q T V, Q U W, Q U X, R T V, R T W, R T X, R U V, R U W, R U X, S T V, S T W, S T X, S U V, S U W, S U X. तो ये सारे वर्ड्स पैदा हो सकते हैं, टोटल चौबीस वर्ड्स पैदा हो सकते हैं। आपको वो चौबीस के चौबीस वर्ड प्रिंट करने हैं, प्रिंट करने हैं आपको उन चौबीस वर्ड्स को स्टोर करके रिटर्न नहीं करना है। तो मैं बता देता हूँ ये कैसे होगा, ध्यान से देखिएगा ज़रा। जैसे कि ये सिक्स सेवेंटी एट है आपके पास, ये सिक्स सेवेंटी एट है, आपको पास किया गया सिक्स सेवेंटी एट क्वेश्चन के रूप में, आंसर अभी आपका कुछ है नहीं, ठीक है। तो इस मोमेंट पे आप सिक्स सॉल्व कर रहे हैं, तो इसको ना मैं इस वाले स्टाइल को जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ, इस स्टाइल को मैं बोलता हूँ levels and option style. Levels and option style बोलता हूँ क्यों? पहले लेवल के ऊपर सिक्स सॉल्व होगा, दूसरे लेवल पर सेवन सॉल्व होगा, तीसरे लेवल पर एट सॉल्व होगा। पहले लेवल पर सिक्स की सारी ऑप्शंस के रूप में वो सॉल्व होगा। Six could be solved as P और क्यू और आर और एस। छः पी के रूप में, क्यू के रूप में, आर के रूप में और एस के रूप में सॉल्व हो सकता था। जैसे भी वो सॉल्व हो, क्वेश्चन सेवेंटी एट रह जाएगा इसके बाद, क्योंकि आपने पहला क्वेश्चन का मतलब पूरे क्वेश्चन का पहला पार्ट अटेम्प्ट कर दिया है। सिक्स को शायद आपने पी की तरह सॉल्व किया या क्यू की तरह या आर की तरह या एस की तरह, वो अलग बात है। आंसर में पी की तरह सॉल्व किया तो पी आ जाएगा, यहाँ क्यू आ जाएगा, यहाँ आर, यहाँ एस। तो अब इस लेवल पर हर जगह सेवन सॉल्व होगा। And we know seven can be solve as T और यू, वो यहाँ से पता लग रहा है, टी और यू, टी और यू, ठीक है। अब क्वेश्चन में रह जाएगा एट।
हर जगह क्वेश्चन में एट रह जाएगा। और आंसर में देखिएगा क्या आएगा, पी टी, यहाँ पर आएगा पुराना पी और ये वाला यू, पुराना क्यू और ये वाला टी, पुराना क्यू और ये वाला यू, पुराना आर और ये वाला टी, पुराना आर और ये वाला यू, पुराना एस और ये वाला टी, पुराना एस और ये वाला यू। अब यहाँ पर आप एट को सॉल्व करेंगे हर जगह, eight can be solve as V W X, तो हर जगह से तीन तीन निकलेंगे वी डब्ल्यू एक्स। इसके बाद क्वेश्चन में कुछ बचेगा नहीं, आंसर में ही है जो है, ठीक है। तो it could be solve as V W और एक्स। आप एट को सॉल्व करें ना, eight could be solve as V W और एक्स, वी डब्ल्यू और एक्स, वी डब्ल्यू और एक्स, वी डब्ल्यू और एक्स। क्षमा करें, सारे लिखने में टाइम लग रहा है। क्वेश्चन में इसके बाद कुछ नहीं बचेगा तो मैं क्वेश्चन लिखूंगा, बस हर जगह आंसर लिख दूंगा। तो यहाँ आंसर क्या होगा, पी टी वी, यहाँ आंसर क्या होगा, P T W, P T X, पुराना P U V, P U W, P U X, Q T V, Q T W, Q T X, so on and so forth. तो यूलर पे चलते हुए इनको प्रिंट कर देंगे। मिलते हैं इसके सोल्यूशन वीडियो में। आपको जो मैंने लॉजिक यहाँ डायग्राम दिखाया है, ये डायग्राम आपको एग्जीक्यूट करना है। तो डायग्राम मैंने आपको नियरली कोड बता दिया है, आपको इसको कोड में एक्चुअली कन्वर्ट करना है। तो देखो उसमें पहले लेवल पर सिक्स सॉल्व हुआ, फिर सेवन का लेवल आया, फिर एट का लेवल आया। सिक्स की ऑप्शंस ये चार थी, एट सेवन की ऑप्शंस ये दो दो थी, एट की ऑप्शंस ये तीन तीन थी। तो four into two into three ऊपर चौबीस वर्ड्स पैदा होंगे। मिलते हैं सोल्यूशन वीडियो में। Thank you very much.